दो वक्त की रोजी रोटी के लिए दरदर की ठोकरे खाने को मजबूर परिवार बायतु तेहसिल की सवाव पदम सिंग निवासी कमला विकलांग होने के करण परिवार पालना सबसे बड़ी मुश्किल है उम्र 36 साल है पती भी मजदूरी नहीं कर पा रहा क्योंकि पतनी की सार संभाल करने वाला कोई नहीं है पती पतनी की सार संभाल कर पा रहा है 15 साल पहले शादी हुई पर कोई संतान नहीं है पिछले साथ साल से बिमारी की जंग लड़ रही है कमला अद्र शरीर से विकलांग है यह परिवार BPL है पर सरकार की उजनाव से वंचित है आज दिन तक नलाइट ना ही परधार मंत्री आवास बना ना ही शोचाले सरकार की तरफ से दी जाने वाली उजनाव से वंचित रहना सबसे बड़ा सवाल खड़ा हू रहा है घर के स्थीती देखी जाए तो घर पर दो कच्चे जोपे एक कच्चा छपरा ही बना हुआ है सरकार की तरफ से आज दिन तक इस परिवार के विकलांग पेंशन भी शुरू नहीं की गई सिर्फ खाद इश्रक्षा के तहट के हूं मिलती है परिवार वालों का कहना है कि कोई समाजिक संसा या सरकार की तरफ से कोई स्विधा मिले तो हम इलाज करवा सकेंगे किना में लगा आ तो हमना रहा है कंला देवी की पैमा देविया या वैज्वब्च दो वोस्ताप आपा प्रसक्रण नहीं पासे मैं तानिक प्ता किता परो गया है करें आयाक संही निवाट गल तो टो टीक डृट बार ठापर कि पाड़ो में मॉन कॉई अट Скर अटीडी चません अच्छाइ, ज़िए उतार ने हैं किया करो मजूड़ी मा पती द्रेव ज़िए उतार रिया प्रवज़ा नी इसे किता हैं, मन सोड़ाई आ है क्षटी बारी मजूड़ मा ज़ू सेजिए अच्छाइए नहीं ज़गा है नहीं करो तरफ अधे दिनों आड या ते यो कुग वह तो नहीं ज़से निज़ति है कि वह तो अधिवर्ट नहीं ज़से होगते यहां बेश्च दूति हमें नाट डिए लखे मुटते में प्रिकूले आब करणे दिए हुआएंस नौदीने विकलने में इस सिर्कारी कोष्ने करो करा नो कोई थे तो बेलाज किकर चुराओ थे उलाज किकर प्हार थे सब्सक्राइब रिप इस दौर रिप्या तो नहीं हों आज है कि